अस्सलाम वालेकुम, डॉक्टर कलीम रहीम के साथ मैं हूँ इस वक्त zamanpark में और यहाँ पर दो लेडीज़ मौजूद हैं, बता रही हैं कि Sindh से आई हैं और आज तकरीबन उनको पंद्रह एक दिन होने वाले हैं zamanpark में, 18 दिन होने वाले हैं। और वो किस लिए आई हैं, क्यों आई हैं, रमज़ान में बुज़ुर्गों को इस वक्त आराम करना चाहिए और ये यहाँ पर zamanpark आई हैं। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
अस्सलाम वालेकुम। क्या नाम है आपका?
वालेकुम अस्सलाम। मेरा फलक।
आपका क्या नाम है?
फरी।
आप लोग zamanpark में किस लिए tashrif lae हुए हैं? इस एज में हम नौजवान हैं और भी ज़्यादा लोग हैं।
अ, खान के लिए ना एज है ना कुछ है, जानसार होते हैं, हर एज में होते हैं, इसीलिए खान को हम क्रिकेट के दौर से ही पसंद करते हैं।
की उम्र कितनी है?
मेरी साठ।
60 साल इनकी उम्र है। अगर मेरा कैमरामैन दिखा सके तो इनके पास कुछ चीज़ें हैं। ये, अ, Sindhi टोपी लेके आई हैं और उसके बाद Sindhi अजरक है और इसके साथ साथ फीमेल्स के भी कुछ सूट्स हैं। ये 3 सूट लेके आए हैं। ये किस लिए लेके आए हैं आप?
ये उनकी बहन।
ये Sindh के हाथ की कढ़ाई है अपने ना, तो एक उसके लिए है अलीमा खान के लिए, एक उस, उसकी बेगम के लिए बुशरा बीबी के लिए, एक तो मैं भिजवाऊंगी तो उसको। हाँ,
एक बरतानिया भिजवाना इन्होंने। और
यहाँ के लोग कहते हैं यहूदी, यहूदी वो होता है जो जिसके, किसी को यहूदी कहता है, वो मुसलमान हुई थी, उसको यहूदी कहना बहुत गलत बात है। जो खुद यहूदी होता है ना वो दूसरे को यहूदी कहता है।
तो आप आजकल अफ्तारी zamanpark के अंदर हो रही है, अभी तक मुलाकात नहीं हुई, 18 दिन हो गए हैं, बाहर तो टीम फिर रही है काफ़ी ज़्यादा।
नहीं, गरीब का कोई नहीं होता अल्लाह के सिवा। आज अल्लाह ने इसको बुला दिया हमसे, यही होता है।
मैं इनकी हेल्प के लिए आया हूँ जी।
हाँ।
मैं अचानक यहाँ घूम रहा था, इनकी हेल्प के लिए आया हूँ। इंशाअल्लाह पाकिस्तान का आइन जो हम- आपने imrankhan का साथ है, इंशाअल्लाह वज़ीर आज़म पाकिस्तान imrankhan बनेंगे। हमारे मुल्क का आइन यही कहता है कि इंशाअल्लाह ताला हम ये आप हमें ये इनकी फ़तह होगी इंशाअल्लाह ताला जी।
इसके साथ डॉक्टर।